हाई गाईज वेलकुम टूरा केट्स तेजा तो आज हम ये कृषिन जी की प्यारी सी पेंटिंग बनाने वाले हैं तो ये है मेरी रेफरेंस फोटो और ये है स्केचिंग जो मैंने रफ स्केचिंग करी है जिसे की पेंटिंग में एजी होगा यहाँ पे आप वीडियो पॉस करके रफ स्केचिंग कर सकते हैं वरना ये मैंने फोटो दिया है इनके स्क्रीन शॉट ले सकते हैं या वीडियो पॉस कर सकते हैं उसके बाद ये मैं water color के हिल्ट से ये painting करूंगी तो ये है मेरे water color ये water color tubes हैं इनमे 24 shades हैं जो की easily बहुत easy जिसके हम paint कर सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे shade है हमें कुछ mix करना नहीं पड़ेगा सारे shade इसमें दिये हुए हैं तो अब हम इससे painting start करते हैं और आप सुच रहे होगे कि एकडम से painting start तो ही नहीं सीधे खरी जी का facebook के आ गया तो ये ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मैंने ना सुबह सुबह पेंटिंग स्टार्ट कर दी और फोन में बैटरी थी नहीं तो इसलिए वो नहीं बनके आया और थोड़ी सी वीडियो जो बनी थी वो डिलीट हो गए तो बच कुछ के कुछ यही थोड़ी बहुत क्लिप्स हैं जो मेरे पास बच्ची हैं जिसके हैं से मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो जादा कुछ इसमें मैंने पेंटिंग करते वे दिखाया तो है नहीं अगर बोलूं तो पर कोई बात ने क्रिशन जी के तो हमाई पास पेंटिंग थोड़ी बहुत तो मैंने कलरिंग करते वे इसमें दिखाई दिया है तो इसलिए मैं ये लॉंग वीडियो डाल रही और बाकी आप देख सकते हो ये रेफरेंस फोटो वगेरा जिसे कि आपको बहुत एजी रहेगा पेंटिंग बनाने में और अब मैंने पूरी पेंटिंग में कलरिंग कर दी थी बाग्ग्राउंड और क्रिशन जी के साथ तो अब मैं थोड़ी बहुत जो छोटी मोटी डिक जोड़ा सा कर देंगी और ये कुछ 3D आउटलाइनर मंदा अइट कुछ ऐसे आई मैंने ये पूरी पेंटिंग कमप्लीट कर ई है और आप देख सकते हैं हमारी कृषन जी कितने प्यारे लग रहे हैं ये पेंटिंग कितनी प्यारी और क्यूट लग रही हैं और ये पेंट करिएगा मैं ऐसी और भी पेंटिंग लेके आऊंगी तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो क्रिशन जी अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बाइ बाइ